नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का मेरी किचन में आज मैं आपके साथ शेयर करने वाले हूँ सेजन की सबजी जिसे ड्रम स्टिक भी कहा जाता है यह मारे लिए बहुत ही गुणकारी है क्योंकि यह बहुत ही प्रोटीन युक्त सबजी है तो एक बार आप भी जरूर ट इसमें मूमफली की दाने भून लेंगे हम यह मूमफली है जिसे अच्छे से भून लेना है इसमें आप चाहे तो कॉकनेट पुरादा भी यूज़ कर सकते हैं इससे हमारी ग्रेवी बहुत ही अच्छी है और स्वाधिष्ट बनेगी अब इसमें तोड़ा साहरा दनिया डा मूमफली को मून जाने के बाद में हमें मिक्सी में डालके दरदरा पीस लेना है अब इसमें इसी तेल में हम ड्रम स्टिक भी फ्राइ कर लेंगे थोड़ी देर पका लेना है इसे में क्योंकि यह हार्ड होती है थोड़ा पकने में टाइम लगता है इसको ड्रम स्टिक पक चुकी है अब इसे निकाल लेंगे हम अब इसमें मैं आलू फ्राइ कर लूँगी आलू को लंबा लंबा काट लिया है मैंने आप चाहिए तो आलू को स्किप कर सकते हैं बिना आलू के भी यह सबजी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है आलू का कच्चापन निकल जाए और थूड़ा सा कलर चेंज जो जाए तब हमें इसे निकाल लेना है यह देखिए अब हम आलू को निकाल लेंगे अब इसी कड़ाई में दो चमस तेल डालाई में तेल भी गरम हो गया है सबसे बहले हिसमें थेज़पता डालेंगे की इसके बाद थोड़ा सा जीर डालेंगे अधि प्याजे को अच्छे से भूम लेना है हमें नला विरे इसे utzनाफंवा considering हम् us है मैं इसके बाद इसमें ब्लकुल बारिक बारिक चॉप कर लिया था मिला देंगे इस पोच्छे से अब इसमें हम अद्रक और लैसुन का पैस्क दाल देंगे इसे भी अच्छा से मिक्स कर देंगे थोड़ी दिर पकाएंगे जब तक की कलर चेंज ना हो जाएं इसका कलर चेंज हो चुका है अब इसमें टमाटर एड करेंगे ताकि चल्दी से यह पक जाएं ताकि टमाटर को सोफ्ट होने तक मैं पकाना है यह देखिए टमाटर हमारे एकदम सोप्ट हो चुके हैं तेल भी एकदम बाहर निकल राइस का तेल जूट चुका है अब इसमें सुख्य मसाले डाल देंगे दो चमच दन्या पॉडर एक चमच मिर्ची आदा चमच हल्दी पॉडर और एक चमच नमक आप चाहे तो इसमें एक चमच कश्मीरी लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं उससे भी इसमें कलर बहुत ही अच्छा आता है मैंने नॉर्मल लाल मिर्च यूज़ किये थोड़ी देर पका लेंगे इसको तो यह देखिए हमारा जो मसाला है वो एकदम अच्छा से पक चुका है अब इसमें आप मूपली और धनिया जो हमने पीस लिया था वो भी एड कर देंगे अच्छा से अब इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी और मिक्स कर देंगे इसको बहुत ही अच्छी ग्रेवी बनेगी इससे हमारी यह देखिए हमारा जो मसाला है वो कितना शानदार दिख रहा है कलर भी बहुत ही अच्छा है अब इसमें सेजन की जो टुकडे है वो एड कर देंगे आलू भी डाल देंगे मिला देंगे दोनों को अच्छे से अब इसमें मैं दो गिलास पानी एड करूँगी पेले मैंने एक गिलास डाला है अभी अब इसमें एक गिलास पानी और एड करूँगी मैं क्योंकि जो हमारे सेजन के पी से टुपड़े हैं वो उनको पकने में टाइंग लगेगा आप चाहें तो इसमें एक गिलास और यूज कर सकते हैं यदि आपको ज्यादा ग्रेवी चाहिए तो अब इसे ढखकर हम लगवग दस मिनट तक पगाएंगे ये देखिए दोस्तों दस मिनट बाद हमारी जो सब्जी है वो पक्य अच्छी तरह से तयार हो चुकी है कालर भी बहुत शानदार है ग्रेवी भी बहुत अच्छी लग रही है अब इस पर थोड़ा सा हम धन्या डाल देंगे इसको धन्या से गानिश करने के देखिए दोस्तों हमारी जो सब्जी वो तयार हो चुकी है स्वादिश्ट और पोस्टिक सब्जी है ये एक बार ज़रूर बनेएगा जो नहीं खाते ही वह भी खाने लग चाएंगे मेरे रेसिपी पसंद आए तो मुझे लाइक करें शेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा